हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अगर कोई दूसरे या तीसरे मुल्क से नेपाल में आ रहे हैं, यानी कि आप विदेश से नेपाल में आ रहे हैं, तो नेपाल में आपको कितने सामान बगैर भंसार के ला सकते हैं, इस चीज़ के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। जैसे कि आप नेपाल एंट्री होते हैं, चाहे वो भारत से हो, पाकिस्तान से हो, बांग्लादेश से हो, कतार, दुबई, चाहे किसी भी मुल्क से हो, अगर आप नेपाल में आ रहे हैं तो नेपाल में आपको कितने मतलब परिणाम में कौन से सामान जो है से कि लाने पर भंसार छूट कर दिया जाता है, इस वीडियो में हम उस पर बात करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आपको कुछ जानकारी न हो और जितना मतलब सामान तोका गया है, जितना सामान आपको छूट दिया गया है, उस छूट से ज़्यादा सामान लाने पर आपको जो है कि जुर्माना लगता है और आपको मतलब कैद भी हो सकता है ऐसे कंडीशन में। तो आइए इस चीज़ को भी जान लेते हैं कि कितने सामान हम लेकर के आए तो आसानी से नेपाल में आ सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे कि आपको अपने जो है कि निजी एक आदमी का जो पुराना लुगा कपड़ा है या उसके बेड के लिए जो चादर वगैरह होते हैं और जो तकिया वगैरह, तकिया खोल वगैरह हो गए, और उसके बाद में जो पुराने आपके यूज में आ रहे थे पहले जो बर्तन वगैरह, वो सभी चीज़ें जो है से कि आप नेपाल में ला सकते हैं बिना किसी भंसार शुल्क दिए हुए। याद रखिए ये सभी जो कपड़ा वगैरह हम बोल रहे हैं, ये कपड़ा वगैरह जो है वो पुराने होने चाहिए। नया कपड़ा लेकर के आएंगे तो इसके ऊपर आपको भंसार का चार्ज जो है कि लगेगा। जो पुराना कपड़ा है, पुराना आपका जो बेडशीट वगैरह है, या चाहे पुराना आपको जो है कि आप बर्तन वगैरह जो हो गए, बर्तन वगैरह जो यूज कर रहे थे और फाइनली आप नेपाल में आप आना चाह रहे हैं, तो ऐसे कंडीशन में आप उन सभी पुरानी चीज़ों को नेपाल में इजीली ला सकते हैं। इस पर कोई जो है कि भंसार का चार्ज जो है वो नहीं लगता है। तो बात करते हैं हम अगले पॉइंट की। तो अगले पॉइंट में आपको यहाँ पर जो है कि विदेश में, यानी कि नेपाल से कोई व्यक्ति विदेश में गया हो अपना इलाज करवाने के लिए किसी हॉस्पिटल में, विदेश के हॉस्पिटल में, तो वहाँ पर वहाँ के डॉक्टर के द्वारा उनको कुछ दवाइयाँ लिखी गई हो, जितने परिणाम में जो है कि उस पेपर में दवाइयाँ लिखी गई है उतने परिणाम का जो दवा है वो आप नेपाल में ला सकते हैं बिना किसी भंसार का चार्ज दिए हुए। तो ये हो गया आपके मरीज के हक में। जो मरीज है वो चाहे तो अपने हिसाब से विदेश से ही दवा ला सकता है। यहाँ पर हम बात करते हैं अगले पॉइंट की। तो अगले पॉइंट में हमें जो है कि यहाँ पे जो फिजिकली डिजेबल लोग हैं, जो शारीरिक रूप से अशक्त है, तो वो अपने सहारा के रूप में यहाँ पर चाहे तो वो अपने सहारा के रूप में व्हील चेयर वगैरह जो है कि वो अपने साथ में नेपाल ला सकते हैं बिना किसी भंसार के चार्ज के साथ। वो केवल एक पीस ही लाना है, आपको ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेकर के आना है। एक पीस आप बिना भंसार का शुल्क दिए हुए ला सकते हैं। तो यहाँ पर अगले पॉइंट की बात करते हैं। तो अगले पॉइंट में यहाँ पर किसी भी देश से आप, चाहे वो भारत हो, पाकिस्तान हो, कतार हो, दुबई हो, किसी भी देश से आप नेपाल में आ रहे हैं तो यहाँ पर आपको सोना, गोल्ड यानी कि जो होता है, पीला धातु सोना आप 50 ग्राम तक ला सकते हैं। चांदी आधा किलो यानी 500 ग्राम तक आप चांदी ला सकते हैं। उसके बाद अगर कोई जवाहरात है जिसमें आपको जो ऐसे कि हीरा मोती वगैरह का मतलब उसमें कुछ काम किया गया हो, तो वैसे जवाहरात जिसका नेपाली बाजार में 1 लाख रुपए तक का उसका जो है मूल्यांकन है, तो वो 1 लाख रुपए तक का जो जवाहरात है वो आप अपने साथ में ला सकते हैं बिना किसी भंसार का शुल्क दिए हुए। तो बात करते हैं यहाँ पे अगले पॉइंट की। तो अगले पॉइंट में आपको यहाँ पर घड़ी, चाहे वो स्मार्ट वॉच हो या आपको जो एनालॉग वाला है वो एनालॉग वाला एक पीस घड़ी, DSLR camera हो या डिजिटल कैमरा हो वो एक पीस, मोबाइल ला सकते हैं, लैपटॉप ला सकते हैं और उसके बाद पेन ड्राइव वगैरह वो एक एक पीस आप नेपाल में ला सकते हैं बिना किसी भंसार का महसूल दिए हुए। अगले पॉइंट की हम बात करते हैं तो अगले पॉइंट में आ जाता है छोटे छोटे जैसे कि बच्चे वगैरह होते हैं, उनके पेरेंट्स उनको कहीं बाहर घुमाने लेकर जाते हैं, तो ट्राईसाइकिल वगैरह जो है कि वो देखे होंगे, या घर के अंदर में भी जो 1 साल 2 साल के जो बच्चे होते हैं उसको चलने के लिए जो ट्राईसाइकिल वगैरह आते हैं, तो वैसे आप एक पीस जो है कि ला सकते हैं ट्राईसाइकिल जो बच्चे के हक में होता है। उसके बाद हम अगले पॉइंट में बात करते हैं तो अगले पॉइंट में यहाँ पे जो है कि आप जैसे कि विदेश से आते हैं नेपाल में, तो किसी को भेंट करने के लिए जैसे कि विदेश से कुछ खाने पीने वाली जो चीज़ होती है, जैसे कि चॉकलेट वगैरह हो गए या और जो भी आइटम हो, वो सभी आइटम है जो खाने पीने की चीज़ हो वो आप 7 किलोग्राम तक जो है कि इजीली ला सकते हैं। 7 किलोग्राम से ऊपर अगर जाता है तो इसका चार्ज जो है वो आपको पे करना होगा। तो 7 किलोग्राम तक जो है खाद्य पदार्थ वो आप ला सकते हैं। उसके बाद हम अगले पॉइंट की बात करते हैं तो अगले पॉइंट में आप जो है कि 1 लीटर तक जो विदेशी ब्रांड के जो है थे जो शराब वगैरह होते हैं वो शराब जो है कि 1 लीटर तक आप ला सकते हैं नेपाल में। इसके लिए जो है कि आपको पूरी तरीके से छूट दिया गया है। तो नेपाल में आप 1 लीटर शराब, वैसे नेपाल में भी शराब मिलता है, आप चाहें तो आप नेपाल से बिहार नहीं लेकर के जा सकते हैं, लेकिन आप बिहार से शराब चाहें तो नेपाल में ला सकते हैं, ये चीज़ हो जाएगा। लेकिन आपको नेपाल में लाने के लिए 1 लीटर जो है कि शराब को छूट दिया गया है, उससे ज़्यादा आप नहीं ला सकते हैं। और उसके बाद आप कोई पेशा करते थे विदेश में और उस पेशे से रिलेटेड कोई आइटम आप नेपाल में लेकर के आना चाहते हैं जो सामान्य रूप का हो, तो वो आप एक थान जो है कि एक पीस जो है कि वो ला सकते हैं नेपाल में। तो दोस्तों ये सभी चीज़ें जो है कि आप एक एक पीस जो है कि आप ला सकते हैं इजी तरीके से। और इससे ज़्यादा अगर आप लाते हैं और भंसार विभाग के कर्मचारी के द्वारा पकड़े जाते हैं तो आपके ऊपर कार्रवाई की जाएगी, जुर्माना किया जाएगा या हो सकता है आपको जेल भी हो जाए। तो ऐसे लीगल चीज़ें जो है वो आप एक एक थान जो है एक एक पीस जरूर से ला सकते हैं। तो ये जानकारी आपको कैसा लगा दोस्तों? मेरे पास ये जानकारी आया होता, सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो अगर अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और हाँ, चैनल पे नहीं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो और बिजनेस से रिलेटेड वीडियो वगैरह लेकर के आते रहता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए bye bye and take care.